प्रदान मंत्री जी ने एक बड़ा 20 लाग करोड के एकोनॉमिक पैकेज का एलांग किया था तब आपने सोचा होगा कि अब आखिर में जाकर करोना वाइरस के बाहर आकर एकोनॉमी पट्री पर वापस आ जाएगी लेकिन निकला क्या हो निकला एक बड़ा सा लोन मेला इससे किसको फायदा होने वाला है आप हमको तो बिलकुल नहीं होगा ये फायदा होगा सिर्फ सूट बूट वाले कॉर्परेट का आप पुछेंगे कि कैसे हो सकता है इतनी आसानी से नहीं बताऊंगा आप पूरा का पूरा विडियो देखिए आज का इस लोन मेले का हिसाब किताब पूरा देखिए अच्छा सबसे पहले ये सवाल पूछते कि लोग बैंकों से लोन क्यू लेते हैं गाड़ी खरीदने के लिए लेते हैं घर खरीदने के लिए लेते हैं और साथ में क्रेडिट कार्ट पे भी चीज़े खरीदे जो की टेक्निकली लोन ही होता है बैंक लोन के तरह ही होता है अब आप तो लोन तभी लेंगे जब आपको लगे कि जितना मुझे EMI देना है उससे जादा मेरी सैलरी बढ़ेगी या मेरे पास पैसा होगा तो मैं आराम से EMI दे दूँगा चाहे वो गाड़ी का हो या वो लोन नौकरिया जा रही है नहीं नौकरिया नहीं मिल रही है पेकट हो रहा है क्या आप लोन लेंगे नहीं न क्योंकि अगर आप ये नहीं जानते कि आप पैसे वापस दे सकते हैं तो आप लोन नहीं लगे खेर ये हुआ परसनल लोन की बात लेकिन जादा तर जो लोन बैंक द loan लेते हैं वो loan क्यों लेते हैं अगर आप अर्थशास्त्र यानि की economics का कोई भी textbook खोल कर देख लेंगे तो आपको बता जाएगा कि कारोबार किसी भी कारोबारी का क्या होता है कि वो business बढ़ाने की कोशिश करते हैं उसका size बढ़ाने की कोशिश करते हैं जब उनको लगता है कि मैं जो चीज बना रहा हूं इसके जादा खरीदार हो सकते हैं तो वो क्या करते हैं निवेश करते हैं मशीन खरीदते हैं फैक्टरी बिठाते हैं नया अगर मैं पैसे डाल दूँ तो वो क्या करते हैं बैंक से जाकर लोन लेते हैं ये हुआ बिजनेस लोन लेकिन लोन भी तब ही लिया जाता है जब लगे कि जितना मैं बैंक को वापस करूंगा चाहे सूध हो या प्रिंसिपल अमांट हो उससे जादा मेरा कारोबार बढ़ा के मेरा मुनाफ़ा होगा तो मैं लोन वापस करके भी जादा फायदे में रहूँगा लेकिन जब दुनिया भर में मंदी चल रही है जब भारत में इतने दिनों से मंदी चल रही थी कोविड-19 कोरोना वाइरस आने से पहले से ही हम जानते हैं कि चीज़े बिक नहीं रही थे तो क्यूं लोन लेंगे भाई कारोबारी वो किसको बेचेंगे अगर जिनको बेचा जा रहा है उनके पास नौकरी नहीं है काम नहीं है उनके आए नहीं है तो वो क्यूं खरीदेंगे तो फिर निवेश भी कौन करने वाला है तो ऐसे में ये बात साफ है कि सिरफ लोन देल से ये economy वापस पट्री पर नहीं आएगी किसी को फाइदा नहीं होने वाला loan लेने वाला कोई नहीं है अगर खरीदार नहीं होंगे लेकिन इसमें एक page है जो कि text cook के बाहर का page है सबसे पहली बात तो ये है कि ये जो loan दिये जाएंगे वो बिना किसी security के loan है जो तीन लाग करोर MSM के नाम पर दिया गया है वो collateral free यानि उसके लिए आपको कोई भी paper या संपति नहीं दिखाना पड़ेगा जो कि आप अगर loan वापस न ले होता है ना bank कहते कि फिर हम ये आपसे ले लेंगे वो आपको नहीं करना पड़ेगा ये collateral free यानि कि security free loan है साथ में दूसरा point एक और है कि bank जो loan आपको देंगे अगर आप पैसे वापस नहीं करेंगे तो bank का कोई भी घाटा नहीं होगा ये सारा का सारा पैसा सरकार इसकी भरपाई करेगी इस साल नहीं अगले साल से तो आप समझ रहें कि ना जो loan लेने वाला है उसका कोई रिस्क है ना loan देने वाला जो bank है उसको भी कोई रिस्क है अब college MBA की जो textbook है उसके दुनिया की बाहर की बात अगर हम थोड़ा और आगे ले जाए तो हमें इतना पता चलेगा है कि हमारे देश में जो हारोबार या business होता न वो textbook की तरह नहीं चलता है कुछ चंद बड़ी कंपनिया हैं जो जादातर सेक्टर में पूरे मार्केट पर जिन्हों ने कबजा कर रखा है अब सरकारी contract इनी को मिलता है बहुत सालों से इनका political connection के चलते इनकी growth हुई है यह market को कबजा कर पाए हैं contract जब सरकारी मिलता है तो क्या होता है सरकार को खुश करने के लिए या नेताओं को खुश करने के लिए उनके चहीते company को सब contract मिलता है क्या करता है नेता फोन करते हैं कि यह जो है ना company बड़े अच्छे हैं हमारे जान पैचान के इनको थोड़ा छोटा मोटा कोई कारबार आप दे दीजे ना आप अगर इतना बड़ा प्रोजेक्ट ले रहे तो cement इनसे खरीद लीजे या बालू इनसे खरीद लीजे या इनसे थोड़ा सा वो जो सीख है वो खरीद लीजे लोहे के तो यह सारा जो सब contracting होता है यह भी राजनीतिक connection से छोटे या मजोले कंपनियों को भी मिलते है तो यह एक धांचा बना हुआ है एक पूरा धांचा बना हुआ है जिसके चलते political connection, corruption और साथ में एक दूसरे की मदद करने का जो system है वो system से हमारे देश में कारोबार चलता है अब कारोबारी क्या करते हैं, वो लोन ले ले जाते हैं बैंक पे बैंक को फोन आ जाता है, मैनेजर को फोन आ जाता है या चेर्मन तक को कभी कभी फोन आ जाता है, ऐसा सुना गया है पहले सुना जाता था कि मंत्री महोद है या किसी नेता ने फोन कर दिया और का कि ये जो company आ रहे है ना sir ये बहुत बड़े का company इसको आप अराम से loan दीजिए आपका कहीं ने जागा ये loan लोन ले रहे हैं बैंक क्या कहते हैं कि देखते हैं देखिए आपका जो project है इसका 20% खर्चा आप अपने prices उठाइए और हम 80% loan दे देंगे अब कारोबारी क्या करते हैं कारोबारी कहते हैं कि 80 करोड का ये project है किसी तरह घुमा फिराकर paper पे इसको 100 करोड का दिखा देते हैं खर्च 100 करोड का खर्च दिखाते हैं बैंक के पास जाते हैं 80% बैंक से loan मिलने वाला है कितना मिलेगा 80 करोड असल खर्च कितना था 80 करोड यानि कि कारोबारी का अपना रिस्क कितना है ठेंगा एक पैसा भी लगाने की जूरत नहीं है मुनाफा हुआ तो मुनाफा अच्छा खासा उनका हुआ बैंक का पैसा वापस देजिया अगर प्रोजेक्ट दूब गया तो कारोबारी का या कंपनी का क्या फर्क प्रोमोटर का एक पैसा भी तो नहीं लगा ना जाद से जादा क्या होगा वो कंपनी चली जाएगी अब हमने पैसे जब नहीं लगाए कंपनी में तो हमें क्या प्रोब्लम होने वाला है प्रोजेक्ट ले लो बैंक साथ में एक और चीज ए हमने देखा है कि हजारों ऐसे केस में क्या हुआ है कंपनी के जो प्रॉमोटर होते वो बैंक का पैसा लेकर उसको किसी दूसरे कंपनी के रूट से अपना कारोबार चलाते हैं या दूसरे किसी प्रॉपरटी में पैसा लगा देते हैं या अपने बड़े बड़े गारियां खरीद लेते हैं बड़े बड़े आलिशान बंगले खरीद लेते हैं और ये सब बाहर किसी दूसरे शेल कंपनी से करते हैं ताकि जब पैसा डूब जाए ये वापस न देना पड़े, खैर, बहुतों के पीछे तो लग गए हैं, बैंक और सरकार भी लगी हुई है, बहुतों से पैसे भी वापस निकाले गए हैं, बहुत लोग जेल भी पहुंच चुके हैं, लेकिन ये इसलिए न, क्योंकि ये कोलाटरल था, बैंक का रिस्क था, बैंक को पै सेक्योरिटी देना पड़ेगा, क्या करना पड़ेगा, आप बैंक से पैसे लीजे, आपका गारोबार डूब गया, डूब गया, क्या फर्क पड़ने वाला है, आप अराम से कुछ पैसे साइट पे कीजिए, आपका फायदा ही फायदा है, अब बैंक का क्या है, अब देख लगभग 12.5% खराब लोन है यानि वापस नहीं आने वाले हैं अभी latest जो हमारे पास figure है जो इन में से मज़ौले यानि कि थोड़े बड़े कारोबारियें कमपनियें उनका NPA यानि कि खराब लोन का रेट कितना है 18% उसके उपर हम अगर जाएं लगभग जो हमें ने कहा कि 73 प्रतिशत बिजनिस लोन बड़े कमपनियों को जाता है तो बड़े प्रोजेक्ट और बड़े कमपनियों को जो 73 प्रतिशत बिजनिस लोन गया है इसमें से खराब लोन का रेट कितना है लगभग 20 प्रतिशत तो आप देखिए क्या करेंगे बैंक बैंक कहेंगे कि देखि में खराब loan का जो figure है वो थोड़ा कम हो जाएगा जो promoter है उसके हाथ में पैसे आगे उसने पहले के कुछ पैसे वापस दे दिये उसको वो company वापस देने की जरूरत नहीं है company बेचने की जरूरत नहीं है और नए loan पे तो कोई collateral security है नहीं तो यह उट पैसा डूप भी जाए तो कौन सा फर्क पढ़ता है इससे अच्छा है थोड़ा बहुत एंट के अपना और भी संपत्ती बना लो इसलिए मैं कह रहा हूँ यह जो पूरा loan मेला है economic package के नाम पर इससे सिर्फ सूट बूट के कारोबारियों को फाइदा होने वाला है आप हमको नहीं इस साल तो खैर सरकार का खर्चा बहुत कम होगा लेकिन अगले साल से अगर यह पैसा वापस नहीं आया अगर यह खराब loan बन गया तो सरकार को यह भरपाई करनी पड़ेगी पूरी की पूरी तो इसका पैसा कौन देगा जब सरकार को भरपाई करनी पड़ेगी कहां से आगा पैसा टैक्स से आएगा ना और सिरफ income tax ने हम सब जो चीज़े खरीदते हैं GST उस पर देते हैं उससे भी आएगा यानि की फायदा किसका सूट बूट वाले corporate का घाटा किसका आपका और मेरा यही है इस economic stimulus का हिसाब किताब